Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम वो 10 इंपॉर्टेंट थ्योरी कंसेप्ट देखेंगे जो कि हम एग्जाम में एक बार एटलीस्ट जरूर आपको पढ़ के जाने चाहिए। इनमें से काफ़ी हद तक आपके क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं, तो वो कौन से थ्योरी क्वेश्चन हैं तो आज मैं आपको बताऊंगी। एंड इससे पहले गाइस अगर आपकी कोई भी क्वेरी आप इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है Tabitamassey पूछ सकते हो या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। अब स्टार्ट करते हैं guys, meaning of trial balance. सबसे पहले ये जो वीडियो है ये cbse सेकंड टर्म के बेस पर बनी हुई है class 11th के लिए, तो उतना ही कोर्स मैंने कवर किया है जो cbse ने सिलेक्ट कर रखा है। इसके अलावा काफ़ी सारी चीज़ें जैसे कई स्कूल से जो कुछ चीज़ें एडअप कर रहा है तो वो इसमें नहीं होंगी। अगर किसी ने कोई और चैप्टर ऐड कर दिया लाइक डेप्रिसिएशन जो कि फर्स्ट टर्म का था तो वो इसमें नहीं है गाइस, सेकंड टर्म के हिसाब से सिलेबस बनाया है। तो फर्स्ट है guys meaning of trial balance. तो ट्रायल बैलेंस सबसे पहले आपको इसका मीनिंग क्लियर होना चाहिए। इसमें इसके फीचर्स भी पूछ लिए जाते हैं कि ट्रायल बैलेंस का फीचर क्या है, फीचर्स 2 या 3 आपको पता होने चाहिए। फिर इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन बनता है गाइस कि ट्रायल बैलेंस एक स्टेटमेंट है या फिर अकाउंट है। तो ट्रायल बैलेंस एक स्टेटमेंट होती है, कोई अकाउंट नहीं होता, हम जब चाहें वो प्रिपेयर कर सकते हैं। सो ट्रायल बैलेंस एक स्टेटमेंट है, ठीक है। और मीनिंग के लिए मैं ये कहूंगी गाइस, जो भी चैप्टर करते हो उसमें जो भी कंसेप्ट करते हो उसका मतलब तो आपको क्लियर होना चाहिए, क्योंकि एग्जामिनर ये सोच के बैठा है कि आपको मतलब पता होगा जब अगर आपने चैप्टर किया है, लाइक फाइनेंशियल स्टेटमेंट अगर आपने चैप्टर किया है तो एग्जामिनर ये सोच के बैठा है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट का आपको मतलब तो पता है। तो मीनिंग हर एक चैप्टर में, हर एक चैप्टर में करना है, ठीक है। मीनिंग किसी भी चीज़ का वो आपसे पूछ सकते हैं, तो आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट का क्या मतलब होता है ये सारी चीज़ें पढ़नी है। इसके साथ साथ difference between bill of exchange and promissory note, तो डिफरेंस में आपको इनके मीनिंग भी पता होनी चाहिए, बिल ऑफ एक्सचेंज का क्या होता है, प्रोमिसरी नोट का। वो आपको बेसिस भी दे सकते हैं डिफरेंस के कि इस बेस पर डिफरेंस बताओ, एक्सेप्टेंस के बेस पर, पार्टीज के बेस पर, तो आपको उस बेस पर ये ज़रूर पढ़ना है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है क्या difference between bill of exchange and promissory note. इसी चैप्टर में गाइस एक नोटिंग चार्जेस, नोटरी पब्लिक, इनके मीनिंग ज़रूर करने हैं। इसके साथ साथ आपको इस चैप्टर में है एक ड्यू डेट निकालना, वो ज़रूर से पढ़नी है। थर्ड है गाइस आपका कैपिटल एंड रेवेन्यू रिसीट या फिर कैपिटल एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का मीनिंग क्या होता है। साथ के साथ इसमें वो आपको ऑप्शंस दे देते हैं जिसमें आपको आइडेंटिफाई करना होता है कि ये कैपिटल रेवेन्यू, कैपिटल एक्सपेंडिचर है या रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। लाइक अगर हमने रिपेयर कराई तो रिपेयर ऑफ मशीनरी हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, तो वो चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए कि आपको आइडेंटिफिकेशन भी आ सकता है। बुक में काफ़ी इसके बेस पर क्वेश्चन भी दे रखे हैं।
फिर आता है गाइस हमारा rectification of error chapter. Rectification of error में मीनिंग चारों एरर्स के, चाहे प्रिंसिपल है, ओमिशन है, आपका कंपेंसेटिंग है, सबके मीनिंग तो आपको क्लियर होने चाहिए। इसके साथ साथ एक क्वेश्चन गाइस और बनता है, वो कौन सा है कि ऐसे कौन से दो टाइप के एरर हैं जो हमारे ट्रायल बैलेंस को इफेक्ट नहीं करते। सो, दो टाइप के कौन से एरर है, एरर ऑफ प्रिंसिपल है गाइस जो हमारे ट्रायल बैलेंस को इफेक्ट नहीं करता, और एक कंपेंसेटिंग एरर है जो हमारे ट्रायल बैलेंस को इफेक्ट नहीं करता, अगर वो गलती हम कर देते तो पकड़ी नहीं जाती, ठीक है। इसके अलावा guys difference between balance sheet and single entry system ये पता होना चाहिए। इसी चैप्टर में गाइस आपका double entry system and single entry system के बीच में भी डिफरेंस है, वो भी जरूर से पढ़ना है। इसके बाद एक छोटा सा टॉपिक है हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट चैप्टर में, grouping and marshalling of balance sheet. So grouping and marshalling of balance sheet होता है गाइस कि हम अपनी बैलेंस शीट को किस तरीके से अरेंज करते हैं, प्रेजेंट करते हैं। तो ये दो तरीके से होती है, लिक्विडिटी के बेस पर और एक परमानेंसी के बेस पर। लिक्विडिटी बोले तो हम अपने वो एसेट पहले दिखाते हैं जो जल्दी कैश में कन्वर्ट हो जाते हैं, like cash, bank balance, debtor, stock. Permanency के बेस पर हम अपने फिक्स्ड एसेट पहले दिखाते हैं, जैसे कि हमारे बिल्डिंग, प्लांट एंड मशीनरी। तो ये वाला कंसेप्ट आपको जरूर से पढ़ना है। इसके साथ साथ गाइस फाइनेंशियल एडजस्टमेंट चैप्टर में जो ट्रीटमेंट्स हैं, लाइक क्लोजिंग स्टॉक का ट्रीटमेंट क्या होता है कि ट्रेडिंग अकाउंट में दिखाया जाता है और बैलेंस शीट में दिखाया जाता है। इसी तरीके से आपको हर एक चीज़ के बैड डेट का ट्रीटमेंट कैसे दिखाया जाता है वो चीज़ पता होनी चाहिए। इसके साथ साथ गाइस अगर कंप्यूटराइज सिस्टम की बात करें तो कंप्यूटराइज पर पूरा चैप्टर इंपॉर्टेंट है, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें पूछ ली जाती है। अभी बहुत सारे स्कूल्स हैं जिन्होंने पूरा चैप्टर ही इंक्लूड कर दिया है, जबकि पहले कुछ कट गए थे टॉपिक्स, लेकिन अभी काफ़ी सारे स्कूल्स हैं जो पूरा चैप्टर दे रहे हैं। तो मैंने इन पर वीडियोस बना दिए गाइस, आप आसानी से पाँच सात मिनट की वीडियोस हैं देख सकते हो, जिसमें आपका manual and computerise accounting system में डिफरेंस क्या होता है। इसके साथ साथ कितने टाइप के अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर होते हैं, तो तीन टाइप के होते हैं, रेडीमेड, कस्टमाइज्ड एंड इसके अलावा टेलर मेड। तो वो भी आप देख सकते हो वीडियो में। इसके अलावा जो कंप्यूटर का क्या मतलब होता है, क्या कैपेबिलिटीज है, क्या लिमिटेशंस है, वो ज़रूर से कर लेना, क्योंकि वो तो हमारे कोर्स में है ही अवेलेबल। तो ये ज़रूर से गाइस थ्योरी पार्ट करके जाना है। होप सो गाइज कि ये आपको इन्फॉर्मेशन यूजफुल रही होगी। इसके अलावा गाइज अगेन एक चीज़ बोलूँगी कि मीनिंग ऑफ एवरीथिंग आपको पता होना चाहिए। अगर आपकी बुक में नोटिंग चार्ज वर्ड है तो उसका क्या मतलब होता है, अगर आपके चैप्टर का नाम रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर है तो meaning of rectification of error क्या है, ट्रायल बैलेंस का मीनिंग क्या है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट का मीनिंग क्या है। तो आपको मीनिंग हर एक चैप्टर के जैसे स्टार्ट करोगे पैराग्राफ में दे देते हैं, वो ज़रूर से पढ़ लेना, समझ लेना बस, ठीक है। लर्न करने की ज़रूरत नहीं है कि पूरा रट्टाफिकेशन करना है, नो, मीनिंग क्लियर होना चाहिए दिमाग में, लिख आप अपनी तरफ से बना के भी सकते हो। सो गाइज ये थे ten important question, I hope आप लोगों के लिए यूजफुल रहे होंगे। अगर आपकी फिर भी कोई क्वेरी है, आप इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है Tabitamassey, मुझे मैसेज कर सकते हो, कमेंट के थ्रू बता सकते हो। अगर ये इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो। Thank you.